नमस्तार दोस्तों, आज हम इसका solution रेखेंगे तो इसमें आपको समझने के लिए दो चीजे हैं एक होता है computer और एक होता है internet internet और यहां हमें लिखिया computer इसी प्रकार internet और यहां हमें लिखिया computer तो यदि आपके computer में कोई file है, कोई array है या कोई भी data है और उसे आप internet पर डालते हैं यानि computer में है और उसे आप computer में क्या करते हैं अप्लोड अप्लोड गरते हैं तो उसे हम कहें के अप्लोड है computer में कोई भी video है, data है, image है उसे आप internet पर क्या करते हैं अप्लोड तो मैंने इसके sign upwards गरते हैं यानि कोई data आप पर या image या कोई file आपकी internet पर है और उसे आप अपने system में अपने computer में लाते हैं तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, downloading हम कहते हैं हमने video या image डाउन्लोड पर ला जाई है तो यह हो जाती है downloading यह दोनों topic आपको आशा करता हूँ समझाया हूँगा uploading and downloading अब आप question पढ़ेके तो लिखा है dash means sending data और a file from your computer from your computer on the internet अपने computer से इंटरनेट पर sending data और a file क्या कहलाता है तो क्या कहलाता है uploading इसका answer हमारा क्या हुआ जाएदा uploading uploading आशा करता हूँ यह video आपको अच्छा लगा हूँगा इसी प्रकार हमारे चैनल को subscribe करें और देखते रहें हमारे previous years portion थेंक यू क्या हमारे चैनल को अच्छा करें प्रू में वह यह थेंक करता है